हे नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Dream Guruji 2.0 पर। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DC versus GT Dream 11 prediction की। यानी कि दोस्तों आईपीएल 2024 का जो 40 नंबर मैच रहेगा वो खेला जाएगा दिल्ली कैपिटल वर्सेस गुजरात टाइटंस की टीमों के बीच अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में शाम के सात बजकर तीस मिनट पे चौबीस अप्रैल को। पूरा एनालिसिस इस वीडियो में मिलने वाला है दोस्तों। सबसे पहले तो दोनों टीमों में कंपैरिजन करें तो देखिए दोनों टीमों का जो परफॉर्मेंस है इस वाले सीजन में कुछ ज्यादा खास नहीं रहा है। और खास करके देखोगे अभी जो गुजरात टाइटंस का जो टीम है उनका टॉप ऑर्डर टोटली कोलैप्स कर रहा है, जबकि दिल्ली के पास जो बॉलिंग ऑप्शन है ना दोस्तों वो काफी अच्छे हैं। विकेट टेकिंग गेंदबाज इनके पास हैं अन्य नोरकिया, खलील अहमद, कुलदीप यादव। इसके अलावा दोस्तों एक दो बॉलर्स और भी हैं जैसे कि अक्षर पटेल, उतने ज्यादा इफेक्टिव नहीं है, फिर भी देखिए इंटरनेशनल खेल रहे हैं इंडिया टीम, टीम की तरफ से। तो इस टीम के पास जो बॉलिंग है वो काफी अच्छा है। और अभी मैकग्रेगर और ट्रिस्टन स्टब्स का जो फॉर्म है वो भी अच्छा चल रहा है, केवल David Warner out of form है। तो इस वाले मैच में विन करने के चांसेस दिल्ली कैपिटल के ज्यादा रहेंगे। सीधा सीधा दोस्तों इस टीम को फेवर करके अपना टीम बना लीजिएगा और विनिंग करने के चांसेस आपके तभी ज्यादा रहेंगे। और इस वाले मैच में अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में मैच रहेगा, होम ग्राउंड का एडवांटेज रहेगा, तो ये भी इनके पास बेनिफिट रहेगा। हालांकि गुजरात टाइटंस के पास जो टॉप ऑर्डर के प्लेयर हैं वो अच्छी फॉर्म में नहीं है, ना तो वृद्धिमान शाह, डेविड मिलर वो अच्छा फॉर्म नहीं दिखा पा रहे हैं, ओमरजाई को अच्छी तरीके से यूज नहीं किया जा रहा है। अदरवाइज टीम काफी अच्छा है, लेकिन फेवरेट यहाँ पे दिल्ली का टीम रहेगा। इसी टीम को फेवर करके अपना टीम बनाना है। इस वाले वीडियो में हम पूरा एनालिसिस देखेंगे, कोई प्लेयर को एज ए ट्रम्प पिक अपनी टीम में यूज कर सकते हो, यूनिक कैप्टन वीसी की चॉइसेस कौन से प्लेयर रह सकते हैं और फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से कौन से अच्छे प्लेयर्स रहेंगे दोनों टीमों की तरफ से जो आपको अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में ट्राई करके चलना है। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, पूरा देख लेना। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। ये सारे टॉपिक्स इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिसमें से pitch report है, वेन्यू स्टैट्स है, हेड टू हेड स्टैट्स है और इसके अलावा प्लेयर बैटल है। ये चार टॉपिक्स ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इन पे थोड़ा सा फोकस कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप पूरा वीडियो देखते हैं तो आपको जीतने से कोई रोक नहीं सकता भाई, तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी आप हमारे साथ टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हो अभी तक तो ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। ये अपना टेलीग्राम चैनल है, ज्वाइन करने के लिए नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिखेगा आपको ब्लू कलर का, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम से ज्वाइन करो, या फिर दोस्तों पहला जो पिन कमेंट है सबसे ऊपर वाला कमेंट, वहां पर भी मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक डाल के रखा हुआ है, वहां से जाके भी आप टेलीग्राम से ज्वाइन कर ले, कर सकते हो। फाइनल स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन मिलेंगे और इसके अलावा फाइनल pitch report मिलेगा भाई, जिसके जो पिच क्रिएटर का ऑफिशियल pitch report रहता है ना, वो हम आपको यहाँ पे मैच स्टार्ट होने से आधा घंटा पहले दे देंगे। उसके हिसाब से आप अपने प्लेयर सेलेक्ट भी कर सकते हो, जो कि आपकी विनिंग में सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट हेल्प करता है आपके विनिंग कॉम्बिनेशन बनाने में।
तो इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा भाई। बाकी हेड टू हेड मैचेस देखते हैं दिल्ली कैपिटल वर्सेस गुजरात टाइटंस के बीच। तो टोटल तीन मैच हुए, उसमें से दो फ़र्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने, सॉरी तीन मैच हुए हैं, उसमें से दो गुजरात टाइटंस ने और एक दिल्ली कैपिटल ने। ये देखिए दोस्तों पहले के रिकॉर्ड्स हैं, पिछले जो दो सीजन हो वहाँ पे, क्योंकि गुजरात टाइटंस उस समय बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम था, इनके पास मोहम्मद शमी भी थे, हार्दिक पांड्या चार नंबर पे बैटिंग कर रहे थे, टीम की कैप्टनसी कर रहे थे। और इसके अलावा दोस्तों इनके पास पिछले वाले सीजन में देखोगे तो और भी बहुत सारे बॉलर्स थे, और बैटिंग में भी देखोगे तो केन विलियमसन भी थे। तो ये उस समय वेल बैलेंस टीम था, लेकिन अभी इनका परफॉर्मेंस वैसे कोई ज्यादा खास दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो दिल्ली कैपिटल इस वाले मैच में फेवरेट रहेगा भाई। Arun Jaitley stadium Delhi pitch analysis दे लेते हैं, दो स्टेप्स में समझते हैं। सबसे पहले टी ट्वेंटी स्टैट्स देख लेते हैं क्या कुछ कहते हैं, फिर pitch report देखेंगे। टोटल 85 मैचेस इस ग्राउंड पे हुए हैं। फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने 39 मैचेस विन किए और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 46 मैचेस विन किए। थोड़ा सा स्लाइटली एडवांटेज क्या है, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को है, लेकिन दोस्तों लास्ट के जो मैचेस हुए उसमें हमने क्या देखा है वो हम आगे चल के आपको बताने वाले हैं, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। टी ट्वेंटी स्टैट्स देख लेते हैं, यानी कि स्कोरिंग पैटर्न। डेढ़ सौ या उससे नीचे का स्कोर यहाँ पे कितनी बार बना है, बाईस बार बना है इन पिचासी मैचेस में। एक डेढ़ सौ और एक सौ सत्तर के बीच में देखोगे तो तेईस बार है, और एक सौ सत्तर और एक सौ नब्बे के बीच में बाईस बार है, एक सौ नब्बे या उससे प्लस का स्कोर है ना यहाँ पे अठारह बार बन चुका है। यानी कि इन 85 मैचेस में क्या है, बाईस और अठारह, चालीस बार ऐसा हुआ है कि 170 से ज्यादा रन्स बने हैं, यानी कि आधे से ज्यादा मैचेस में यहाँ पे 170 से ज्यादा रन्स बने हैं, तो रन्स बनने के पूरे चांसेस रहेंगे। हालाँकि उतने ज्यादा मैचेस अभी तक इस वाले सीजन में यहाँ पे खेले नहीं गए हैं, वैसे दो ही मैच हुए हैं, तो तीसरा नंबर मैच रहेगा और हो सकता है फ्रेश विकेट यूज किया जाए, फ्रेश नहीं भी यूज किया जाएगा फिर भी दो मैचेस खेले हुए तो बैटिंग फ्रेंडली विकेट होने के पूरे चांसेस हैं। लगभग मान के चलो कि 180 के आसपास आपको रन जरूर देखने को मिलेंगे इस वाले मैच में। एवरेज स्कोर यहाँ का 170 के आसपास का है, एक सौ अड़सठ रन है, हाईएस्ट स्कोर दो सौ छियासठ बन चुका है यहाँ पर, और इसके अलावा लोवेस्ट स्कोर है वो छियासठ रन का है, ठीक। तो मोस्टली रन यहाँ पे ठीक ठाक बनते हैं। ये है दोस्तों पिच एनालिसिस या इसके अलावा टी ट्वेंटी स्टैट्स जो इस ग्राउंड के हैं वो। pitch report देख लेते हैं। तो इन पाँच मैचेस में हम पूरा देख लेंगे कि पिच का क्या कुछ बिहेव है। पिछले सीजन में जब यूज्ड विकेट था, तो ये लास्ट वाले दो मैच है ना दोस्तों, वो लास्ट वाले मैच है पिछले सीजन के, जहाँ पे विकेट बहुत बार पहले यूज किया गया था, उसमें हमने क्या कुछ देखा था, और अभी जो मैचेस जो है इस ग्राउंड पे उसमें हमने क्या कुछ देखा था, वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले पिछले वाले सीजन के मैच देख, सॉरी इस वाले सीजन में जो मैच हुए ना दोस्तों वो देख लेते हैं। तो देखिए भाई, मई 2020 को, मई 20 को 2023 को यहाँ पे मैच हुआ था, जिसमें सीएसके ने 223 किया, तीन विकेट गंवाए। सॉरी यहाँ पे एक ही मैच हुआ है भाई, ठीक है, अरुण जेटली स्टेडियम पे इस वाले सीजन में सीएसके ने 223 किया, तीन विकेट गंवाए, दिल्ली के एक सौ छियालीस पे नौ किया था, यानी कि पीछे से बैटिंग करने वाला टीम यहाँ पे हार गया। सेकंड इनिंग में स्पिनर्स का दबदबा था, छह विकेटें निकाली, टोटल पाँच विकेट क्या है पेसर गेंदबाज के खाते में गई थी।
मई तेरह 2023 को मैच हुआ, पंजाब ने एक सौ सड़सठ किया, दिल्ली 136 कर पाया था। देखिए 170 के आसपास का स्कोर है, फिर भी चेंज नहीं हुआ था, दिल्ली 136 मात्र कर पाया था। इस वाले मैच में पांच स्पिनर्स के और नौ विकेट पेसर गेंदबाज के। स्पिनर्स यहां पर भी रोल में दिखे हैं। सेकंड बैटिंग करने वाली टीम यहां पर भी लॉस किया है। यहाँ पे देखिए हैदराबाद ने एक सौ सत्तानवे किया, दिल्ली क्या एक सौ अट्ठासी कर पाया था, फिर से हार गया भाई दिल्ली चेज करते हुए। पांच स्पिनर्स किए हैं, सात विकेट पेसर गेंदबाज की। यहां पर भी देखिए स्पिनर्स का दबदबा है, साथ में पेसर गेंदबाज ने विकेट निकाली। फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने अच्छा किया है, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम यहां पर भी हार गई। तो दिल्ली यहां पर चेज करते हुए हारी है, यहां पर चेज करते हुए हारी है, यहां पर चेज करते हुए हारी है, ठीक है। इसके अलावा इस वाले मैच में देखते हैं 20 अप्रैल 2024 को इस वाले सीजन में जो मैच हुआ था तो हैदराबाद ने कित-, कितना किया, दो सौ छियासठ रन, जो इस ग्राउंड का क्या है सर्वश्रेष्ठ, अ, हाईएस्ट स्कोर है भाई, ठीक है। दिल्ली क्या एक सौ निन्यानवे कर पाया था, यहां पर भी दिल्ली चेज करते हुए हारा है। आठ स्पिनर्स के खाते में गई हैं और आठ विकेट के हैं पेसर गेंदबाज। स्पिनर्स और पेसर को इक्वल एडवांटेज है, दोनों ने विकेटें निकाली हैं। सेकंड बैटिंग करने वाली टीम हारी है, वो भी दिल्ली है सेम। चारों मैचेस में दिल्ली ने चेज करते हुए हारा है और यहाँ पर क्या है, रन अच्छे बने फर्स्ट इनिंग, ठीक है। सेकंड इनिंग में हालांकि रन अच्छे बने लेकिन चेज करते हुए हारी है टीम। ये मैच है मई छह दो हज़ार तेईस का, जिसमें आरसीबी ने एक सौ इक्यासी के यहाँ पे दिल्ली चेज कर गया था भाई, एकमात्र मैच जहां पे चेज किया है। यहाँ पे स्पिनर्स के खाते में विकेट नहीं गए, आरसीबी के पास अच्छे स्पिनर्स नहीं थे, तो देखिए दिल्ली आसानी से विन कर गया। अदरवाइज दिल्ली के सामने वाले जो, जो भी टीम रहते हैं उसके पास ठीक ठाक स्पिनर्स रहते हैं तो उनके बैट्समैन अच्छा क्लिक नहीं कर पाते हैं। और सामने वाले टीम में नूर अहमद रहेंगे, राशिद खान रहेंगे, स्पिनर्स तो अच्छे हैं भाई, ठीक है। और इसके अलावा आर साई किशोर भी पिछले वाले मैच में आपको याद होगा विकेटें निकाली थी उन्होंने। स्पिनर्स खाते में एक है और छह विकेट पेसर गेंदबाज। तो इस वाले सीजन में जो एक मैच हुआ है भाई साहब वो हुआ है ये वाला मैच, ठीक है। पहले मैं थोड़ा सा गलत बोल रहा था, सॉरी उसके लिए। ये चार मैच है पिछले वाले सीजन के, ये इस वाले सीजन का मैच है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हो बैटिंग फ्रेंडली विकेट तो रहेगा। और यहाँ पे चेज करने वाली टीम ने अच्छे रन बनाए हैं पीछे से, तो देखिए रन दोनों इनिंग्स में बनने के पूरे चांसेस हैं। हालांकि इन चार मैचेस में हमने देखा है कि दिल्ली हर बार क्लोज किया है और सेकंड बैटिंग किया है और सेकंड बैटिंग करते हुए सारे मैचेस अपने हारी है भाई, ठीक है। एकमात्र मैच ये वाला है इन पांच मैच में जो चेज करने वाली टीम ने विन किया है। बाकी लास्ट के पांच मैचेस में चार बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम हारी है यहाँ पे। तो स्पिनर्स और पेसर का रेशियो देखें तो देखिए 25 विकेट स्पिनर्स किए इन पांच मैच में और 35 विकेट है पेसर गेंदबाज की। स्पिनर्स को मदद रहता है, पेसर गेंदबाज भी अच्छा करेंगे, उनका इक्वल एडवांटेज रहेगा। और इसके अलावा बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा। रन मान के चलो 180 और 190 के आसपास आपको जरूर बनते हुए दिखेंगे। pitch report है, इसके अलावा फाइनल pitch report हम आपको टेलीग्राम में दे देंगे। टेलीग्राम ज्वाइन करने का लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन और पहले पिन कमेंट में है। दिल्ली कैपिटल playing 11 देख लेते हैं। तो पृथ्वी शॉ ओपन कर रहे हैं डेविड वार्नर। आते ही चार बाउंड्री लगाई थी भैया पृथ्वी शॉ ने लगातार कंटिन्यू चार बॉलों पे, ठीक है। फिर डेविड वार्नर, फ्रेजर मैकगर्क जबरदस्त खेले थे पिछले वाले मैच में, हमारे पास थे भाई साहब। सिलेक्शन बहुत कम था लेकिन ट्रम्प पिक यूज किया था और जबरदस्त इनिंग खेली थी। इसके बाद अभिषेक पोरेल, ट्रिस्टन स्टब्स, ऋषभ पंत, ललित यादव, अक्षर पटेल, यहाँ तक बैटिंग ठीक ठाक है। कुलदीप, मुकेश, अन्य नोरकिया और खलील अहमद, बॉलिंग भी अच्छा है। बैटिंग बॉलिंग स्टाइल आप यहाँ पे देख सकते हो। मोस्टली ओवर कौन डालेंगे, ये पांच डालेंगे, ठीक है।
इसमें से किसी का भी एक आधा ओवर कम होता है तो देखिए वो ललित यादव आपको डालते हुए दिखेंगे, बाकी कोई बॉलिंग ऑप्शन है नहीं। मोस्टली डेथ ओवर्स की बात करते हैं तो देखिए अन्य नोरकिया है, मुकेश कुमार है और इसके अलावा खलील अहमद। खलील अहमद का एक ओवर रहेगा, मुकेश कुमार के शायद एक ओवर रहेगा, पंद्रहवां ओवर तो इनका रहता है, ठीक है। बाकी पंद्रह ओवर से बीस ओवर के बीच में देखोगे तो मुकेश कुमार के दो ओवर रहेंगे और खलील अहमद का एक ओवर रहेगा, अन्य नोरकिया के दो ओवर रहेंगे। सोलह ओवर के बाद देखोगे तो एक मुकेश कुमार का, एक खलील अहमद का, दो अन्य नोरकिया के ओवर रहेंगे, ठीक है। इस तरह से इनका बॉलिंग डिवाइडेशन, डेथ और ये प्लेइंग इलेवन हो गया। प्लेयर वाइज एनालिसिस में देखते हैं पृथ्वी शॉ, यहाँ पे तीन मैच में जबरदस्त रन करवाए थे, यहाँ पे पिछले मैच में फ्लॉप जरूर रहे हैं, लेकिन फिर भी एक ठीक ठाक चॉइस रहेंगे। पावर प्ले का पूरा फायदा उठाते हैं, हर बॉल पे हिटिंग करने को देखते हैं, तभी अपना विकेट फेंक के जाते हैं। अगर थोड़ा सा भी पैसेंस से खेले फिर आपको ठीक ठाक रन करते हुए दिखेंगे। हेड टू हेड कोई ज्यादा अच्छा है नहीं, तीन मैच में मात्र चौबीस रन कर पाए हैं। यहां से देखोगे तो आप ड्रॉप भी कर सकते हो। उन्नीस मैच में चार सौ बीस रन पच्चीस के एवरेज से इन्होंने वेन्यू पे स्कोर किया है, यानी कि वेन्यू पे ठीक ठाक आंकड़े हैं, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, उस हिसाब से ट्राई करो तो आप ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट है डेविड वार्नर, स्टार्टिंग के दो तीन तीन मैच में ठीक परफॉर्मेंस किया था, बाकी लास्ट के तीन मैच में फ्लॉप रहे थे। हेड टू हेड क्या बोलता है, दो मैच में केवल उनतालीस रन कर पाए हेड टू हेड में। वेन्यू पे आंकड़े अच्छे हैं, थर्टी थ्री का एवरेज थर्टी नाइन मैच में ग्यारह सौ तैंतीस रन कर चुके हैं। इस ग्राउंड पे खेलने का बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है और होप इस वाले मैच में अच्छा करते हुए दिखेंगे। चाहो तो आप अपनी टीम में कैप्टन बना सकते हो, शायद मैं इस वाले मैच में डेविड वार्नर को कैप्टन बना के चलूंगा। जैक फ्रेसर मैकगर्क तीन मैच खेले हैं, दो हाफ सेंचुरी जड़ चुके हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, जबरदस्त हिटिंग करते हैं भाई साहब। और देखिए बिग बैश लीग में भी इन्होंने जबरदस्त हिटिंग किया था हर मैच में, इंपॉर्टेंट रहेंगे आपकी टीम में। एक मैच खेला इस वेन्यू पे ये वाला जहां पे इन्होंने बीस किया था, और सॉरी हेड टू हेड में ये नहीं है बीस भैया, हेड टू हेड में ये बीस रन किया था ये वाला, और वेन्यू पे एक मैच खेला था पैंसठ रन लास्ट वाले मैच में सनराइजर्स हैदराबाद के अगेंस्ट में। तो फ्रेसर मैकगर्क इंपॉर्टेंट पिक है, ग्रैंड लीग में कैप बीसी बनाओ। अभिषेक पोरल ने देखिए thirty two, forty one, forty two run तीन मैचेस में अच्छे किए। यहाँ पर भी स्टार्ट ठीक ठाक लिया था, बड़ी इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पाए थे, बाकी यहाँ पे टोटली फ्लॉप रहे थे। तो क्या है ना, ट्रस्टेबल नहीं है, तो इस प्लेयर की जगह पे आप ऐसे प्लेयर ट्राई कर सकते हो जिन पे ज्यादा भरोसा है, जिनको एक्सपीरियंस ज्यादा है, ठीक है। अभिषेक पोरल दो मैचेस खेले हैं, हेड टू हेड में पैंतीस रन बनाए हैं, तीन मैचेस में तिरसठ रन इक्कीस के एवरेज से इस वेन्यू पे कर चुके हैं। तो अभिषेक पोरल थोड़ा सा रिस्की पिक है, टोटली आपकी कॉल रहेगी, आपको अपनी टीम में रखना है या नहीं रखना है। पृथ्वी शॉ, अभिषेक पोरल, इन दोनों में से एक प्लेयर ट्राई करो जो भी आपका मन करता है भाई, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रिस्टन स्टब्स, चौवन, चौवालीस, चौवन, इकहत्तर, पंद्रह, यहाँ पर दस है, यहाँ पर दो विकेट भी निकाले गए थे, एक ओवर करवाया था ऋषभ पंत ने इनसे, तो ये भी आपकी टीम में एक बढ़िया चॉइस रहेगी। कब, जब ऋषभ दिल्ली कैपिटल का टीम फ़र्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है उस कंडीशन में, क्योंकि वहाँ पे देखिए इनको बैटिंग करने का मौका ज़रूर मिलेगा और मौका ऐसी जगह मिलेगा जहाँ पे चौदह पंद्रह ओवर होंगे। वहाँ पर बैटिंग करने आएँगे, फिर पाँच ओवर इनके पास रहेंगे और वहाँ पे ऐसा प्लेयर चाहिए जो हिटिंग करना जानता हो अच्छे से और हिटिंग करना इनकी हॉबी है भाई। ज़बरदस्त हिटिंग करते हैं और वहाँ पे इनको जो कंडीशन है वो बिल्कुल सेट बैठेगी तो वहाँ पे रन करने के पूरे चांसेस रहेंगे। सेकंड इनिंग में हो सकता है कि ज़्यादा बैटिंग का मौका ना मिले, क्योंकि टॉप ऑर्डर में अगर पृथ्वी शॉ चल जाते हैं, डेविड वार्नर जिनको मैं कैप्टन बनाने की बात कर रहा हूँ, उनसे भी मैं उम्मीद करूँगा कि रन अच्छे करके जाएँगे। फ्रेजर मैकगर्क अच्छी फॉर्म में है, फिर नीचे अभिषेक पोरल हैं, तो वहाँ पे फिर शायद बैटिंग का मौका कम मिले इनको, लेकिन फ़र्स्ट बैटिंग में इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। नेक्स्ट है Rishabh Pant, also a good pick और विकेट कीपिंग के बैकअप से हिसाब से देखो तो वहाँ से भी पूरे पॉइंट देके जाते हैं। रन्स आपको हर मैच में दिखेंगे इनके और दो हाफ़ सेंचुरी जड़ चुके हैं, दो मैच में फोर्टीज में रन कर चुके हैं। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। फ़र्स्ट बैटिंग करता है दिल्ली तो आप वीसी बना सकते हो ऋषभ पंत को। हेड टू हेड दो मैच में उनसठ है और वेन्यू पे थर्टी फोर का एवरेज है, आठ सौ तेरह रन छब्बीस मैचेज में ये कर चुके हैं। नेक्स्ट है ललित यादव। ओवर का कोई शॉर्टी नहीं है, बैटिंग आने के भी चांसेस बहुत कम दिखाई दे रहे हैं, तो ललित यादव जीएल में ट्राई कीजिएगा। हेड टू हेड वेन्यू को ज़्यादा खास है नहीं इनका वैसे। नेक्स्ट आएँगे अक्षर पटेल, ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं मोस्टली क्योंकि देखिए हर मैच में इनके चार ओवर्स दिखेंगे आपको। वो मोस्टली एक आधा विकेट निकालते हैं, एक विकेट एक विकेट, एक एक और यहाँ पर दो विकेट निकाले थे। साथ में कभी कभार बैटिंग से भी थोड़े बहुत रन देके बना के जाते हैं, तो उस कंडीशन में आप ट्राई कर सकते हो। स्पिनर्स को इस पिच से भी मदद दिखाई दे रहा है, तो बंडल्स में कभी भी विकेट आ सकते हैं। दो विकेट निकाल लिए तो अपना काम करके चला जाएगा, हालाँकि एक विकेट भी निकालते हैं तो एक अच्छे पिक बन जाते हैं। इंपॉर्टेंट है आपकी टीम में। तीन मैच में एक विकेट है हेड टू हेड में, चौबीस के एवरेज से इकहत्तर रन और वेन्यू पे अट्ठारह मैच में तीन सौ तिरसठ रन, थर्टी सेवन के एवरेज से तेरह विकेट निकाल के दिए। उतने बड़े विकेट टेकर नहीं है अक्षर पटेल, जिसको रिस्क लेना है, जिस भाई को रिस्क ले सकते हो, लेकिन ऑलराउंड सेक्शन में आपको ज्यादा अच्छी चॉइसेस नहीं मिलेंगी। एक तो मिलेंगे उमर जाई, जो कि देखिए वो भी डिसेंट सा परफॉर्मेंस रहेगा उनका भी, सैम अक्षर पटेल की तरह, और दूसरे रहेंगे राहुल तेवटिया, जिनके बैटिंग आने के चांसेस बहुत कम रहते हैं और बैटिंग आता है तो लास्ट में जाके आता है। अभी हालाँकि उनका टॉप ऑर्डर अच्छा नहीं कर रहा है तो तेवतिया को बैटिंग का ठीक ठाक मौका मिल रहा है, लेकिन वो रिस्क बढ़ जाता है। अगर टॉप ऑर्डर अच्छा करेगा तो राहुल तेवतिया को बैटिंग का मौका नहीं मिलेगा वैसे। तो अक्षर पटेल एक सेफ पिक है, चार ओवर डाल के जाने, सामने वाली टीम का बैटिंग क्लिक नहीं कर रहा है अच्छे तरीके से, तो अक्षर पटेल के विकेट निकालने के चांसेस रहेंगे। नेक्स्ट है कुलदीप यादव, विकेट टेकिंग गेंदबाज, बंडल से विकेट निकालने की इनकी एबिलिटी है। दो मैच में चार विकेट है हेड टू हेड में, वेन्यू पे बारह मैच में बारह विकेट है। चाहो तो अपनी टीम में आप सी वी सी बना सकते हो इनको भी। नेक्स्ट आएँगे मुकेश कुमार, एक विकेट फिर तीन, एक विकेट फिर तीन, एक विकेट, इस वाले मैच में क्या तीन विकेट आएँगे? लेकिन आप अपनी टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो, विकेट आए या ना आए, क्योंकि सामने वाले टीम का बैटिंग थोड़ा सा वीक दिखाई दे रहा है। इनके ओवर्स डेथ में रहते हैं, वहां पे हिटिंग करने को देखेंगे सामने वाले टीम के बैट्समैन, तो फिर ये बंडल से विकेट निकालेंगे भाई साहब। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि दिल्ली फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करे, ठीक है। हालाँकि सेकंड बैटिंग करते हुए आंकड़े अच्छे नहीं है दिल्ली के इस ग्राउंड पे, लेकिन फिर भी देखिए मुकेश कुमार फिर डेथ में आएंगे तो विकेट मिलेगी इनको। अन्य और क्या आल्सो गुड विकेट टेकिंग गेंदबाज, जरूर से ट्राई कीजिए। दो मैच में तीन विकेट है इनका, हेड टू हेड में छह मैच में पांच विकेट है वेन्यू पे।
खलील अहमद की बात करते हैं तो खलील अहमद ये वाला मैच छोड़ दीजिए लास्ट वाला, बाकी सभी मैचेस में इन्होंने विकेटें निकाल के दिए, ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चार मैच में छह विकेट है हेड टू हेड में, वेन्यू पे सात मैच में तीन विकेट है। वेन्यू पे उतना ज्यादा अच्छा नहीं कर पाए हैं वो अलग बात है, लेकिन फिर भी विकेट टेकिंग गेंदबाज, डेथ में इनका ओवर्स रहेगा, स्टार्टिंग में मूवमेंट मिलता है, पूरे चार ओवर करवा के देंगे, तो खलील अहमद इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपकी टीम। बेंचेस में देखिए ईशांत शर्मा, सुमित कुमार, साई होप, झाई रिचर्डसन हैं प्लेयर्स, इनमें से कोई खेलता है तो इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम में जरूर से दे देंगे भाई। अब बात कर लेते हैं गुजरात टाइटंस प्लेइंग इलेवन। तो जीटी प्लेइंग इलेवन में वृद्धिमान शाह ओपन कर रहे हैं, बहुत ज्यादा बेकार सीजन जा रहा है इनका, मेरे को लगता है लास्ट लास्ट सीजन है भाई इनका। शुभमन गिल, फिर साई सुदर्शन, इन दो प्लेयर्स पे ट्रस्ट है, बाकी कोई भी अच्छा क्लिक नहीं कर पा रहे। फिर नीचे आके राशिद खान रन बना रहे हैं भाई, ठीक है। डेविड मिलर ने एक मैच में अच्छा किया था, चौवालीस बनाए थे, बाकी ये भी फ्लॉप रहे। अमरजाई हैं, राहुल तेवतिया, शाहरुख खान, राशिद खान, मोहित शर्मा, नूर अहमद, आर साई किशोर पिछले मैच के हीरो भाई, और नीचे रहेंगे संदीप वारियर। ये बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है। लेफ्टी बैट्समैन साई सुदर्शन है, लेफ्टी बैट्समैन डेविड वार्नर है, राहुल तेवतिया है, तो लेफ्टी बैट्समैन काफी सारे हैं इस टीम के पास, ठीक है। सॉरी डेविड वार्नर नहीं, डेविड मिलर है, ठीक है। तो लेफ्टी बैट्समैन सामने वाले टीम में राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज जो भी है उन पे थोड़ा सा फोकस कीजिएगा। तो अब मोस्टली ओवर्स की बात करते हैं तो राशिद खान पूरे चार डालेंगे, मोहित शर्मा चार डालेंगे, नूर अहमद, राय साई किशोर और संदीप बैरियर। यही है दोस्तों जो पूरे पांच ओवर्स डाल, पांच पांच ओवर डालते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है ना, नूर अहमद का कभी भी एक दो ओवर कम हो सकता है, किशोर का ओवर कम हो सकता है या बैरियर का कम हो सकता है। इनमें से जिस किसी का भी एक एक ओवर कम होगा, इन तीनों में से दो के एक एक ओवर कम होंगे, वो उमरजाई डालेंगे ओवर्स भाई, ठीक है। अब प्लेयर वाइज एनालिसिस देख लेते हैं। तो वृद्धिमान शाह स्टार्टिंग के दो तीन मैच में ठीक ठाक किया था, मतलब इतने रन बना दिए और साथ में विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे रहे थे, लेकिन लास्ट के तीन मैच से कोई ज्यादा अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे नहीं पाए, तो थोड़ा सा रिस्की पिक है। हेड टू हेड में देखो तो बाईस का एवरेज है, ठीक ठाक डिसेंट परफॉर्मेंस है, लेकिन वेन्यू पे छह मैच में केवल और केवल अभी तक साठ रन बना पाए। वृद्धिमान शाह पे ज्यादा भरोसा मेरे को रहा नहीं अब। यहाँ पर रहेंगे शुभमन गिल जो कि कंटिन्यू अच्छा ही करके जा रहे हैं, चाहो तो अपनी टीम में आप कैप्टन बना सकते हो, रन अच्छे बनाए हैं, थर्टी वन का इनका हेड टू हेड में एवरेज है, वेन्यू पे देखो तो ट्वेंटी एट का एवरेज है। हालांकि तीन मैच में पचपन रन ही कर पाए, लेकिन एक आधे मैच में नोट आउट रहे थे, तो आंकड़े उतने ज्यादा अच्छे नहीं है, लेकिन रिसेंट फॉर्म अच्छा है और टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बैट्समैन टिक के बैटिंग करते हैं। अपनी टीम में रखना तो है ही, लेकिन सीवीसी बना रहे हो तो वो मैं बता रहा था कि रखना या बनाना या नहीं बनाना वो आप यहाँ पे देख सकते हो। वेन्यू पे आंकड़े उतने अच्छे नहीं है। नेक्स्ट है साई सुदर्शन, मोस्टली मैचेस में थर्टीज में रन बना के दिए हर टाइम भाई, ठीक है, और दो मैच में फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव है। इंपॉर्टेंट पिक है आपकी टीम में जरूर से कवर कीजिए। दो मैच में seventy four run head to head में है, चार मैच में एक सौ इक्यावन, सेवेंटी फाइव के एवरेज से इन्होंने वेन्यू पे रन करवा के दिए। साई किशोर आपकी टीम में होना चाहिए।
नेक्स्ट है डेविड मिलर, ये वाले मैच को छोड़ दीजिए, बाकी दो मैच में फ्लॉप रहे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी ट्रंप कार्ड पिक बन सकती है। जो रिस्क टेकर हैं वो डेविड मिलर को अपनी टीम में इस वाले मैच में ट्राई कर सकते हो। आठ मैच में एक सौ बहत्तर रन उनतीस के एवरेज से और ग्यारह मैच में एक सौ तिरानवे बत्तीस के एवरेज से इस वेन्यू पे रन बना के दिए हैं। डेविड मिलर दो मैच में नहीं चले थे, फिर रन बनाए, दो मैच में नहीं चले हैं अभी। हो सकता है इस वाले मैच में एक अच्छी इनिंग आए तो ट्रंप कार्ड पिक जो है ना वो डेविड मिलर इस वाले मैच के लिए बन सकती है। फोकस कीजिएगा इस वाले प्लेयर्स पे। जो भी चार मेंबर, छह मेंबर, दस मेंबर की टीम में लगा रहे, टीम में खेले हो, लीग ज्वाइन कर रहे हो, वहां पे डेविड मिलर आपकी टीम में होना चाहिए। नेक्स्ट है उमर जाई, कुछ ना कुछ पॉइंट देके जाएंगे, बैटिंग या बॉलिंग कहीं ना कहीं से दो तीन ओवर का बॉलिंग रहेगा, साथ में बैटिंग भी टॉप मिडिल ऑर्डर में करवा के दे रहे हैं। इंपॉर्टेंट पिक आपकी टीम में जरूर से कवर कीजिएगा। राहुल तेवटिया 36 है, 22, 30, 23, मतलब इनको इस वाले सीजन में अच्छे मौके मिले और रन ठीक ठाक बना के दिए। वो इनिंग नहीं दिखेगी जो कि 50 लगाया हो या 50 से प्लस का इनिंग, लेकिन वही पच्चीस तीस रन आपको हर मैच में बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। राहुल तेवटिया इस वाले मैच में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर टॉप ऑर्डर में आप वृद्धिमान शाह ड्रॉप कर रहे हो, डेविड मिलर ड्रॉप कर रहे हो, उमर जाई को नहीं रख रहे हो, तो फिर तेवटिया अपनी टीम में जरूर से ट्राई कीजिएगा, क्योंकि आपके हिसाब से फिर ये प्लेयर्स नहीं चलेंगे तो तेवटिया को अच्छा मौका मिलेगा और वहां पे फिर ये रन भी बना के देंगे। ठीक है, हेड टू हेड में इक्कीस का एवरेज है, वेन्यू पे तीन मैच में चालीस रन बनाए हैं, नोट आउट ज्यादा जाते हैं, बैटिंग नीचे रहता है। शाहरुख खान ग्रैंड लीग के लिए अच्छी पिक बनेगी, एज ए सब्सटीट्यूट खेल रहे हैं तो ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल अच्छी पिक नहीं है। राशिद खान सीवीसी बना सकते हो, हर मैच में विकेटें मिलेंगी इनको। साथ में देखिए रन भी बना के जाते हैं, थर्टी वन है, ट्वेंटी फोर है, जब भी मौका मिलता है रन बना के। ये ट्वेंटी फोर तो मैच विनिंग नोक था, राजस्थान ने केवल जो एक मैच हारा था वो राशिद खान ने हराया था भाई, लास्ट बॉल पे इन्होंने बाउंड्री लगाया और मैच विन कर गए थे। तो राशिद खान इंपॉर्टेंट है। सीवीसी में बारह मैच में उन्नीस विकेट है भाई साहब हेड टू हेड में, रिकॉर्ड जबरदस्त लेके बैठे हैं। छह मैच में आठ विकेट वेन्यू पर भी है। कैप्टन वीसी की अच्छी पिक रहेगी। नेक्स्ट है मोहित शर्मा, ये भी मोस्टली एक दो एक दो विकेट निकाल ही रहे हैं, तो इनको तो अपनी टीम में रखना है। एक मैच में दो विकेट हेड टू हेड है, पांच मैच में सात विकेट इनके वेन्यू पे आए हैं। मोहित शर्मा इंपॉर्टेंट है। नूर अहमद ने पिछले वाले मैच में दो विकेट निकाले, यहाँ पर दो विकेट थे। बाकी परफॉर्मेंस उतना ज्यादा अच्छा भी नहीं रहा है, लेकिन आप यहाँ पे स्पिनर्स को ठीक ठाक मदद भी है तो आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। वैसे तीन मैच में चार विकेट इस वेन्यू पे इन्होंने बॉलिंग करते हुए निकाले हैं। आर साई किशोर पिछले मैच में चार विकेट निकाले थे भाई साहब, तहस नहस कर दिया था सामने वाली टीम के बॉलिंग लाइनअप को। यहाँ पे देखिए एक विकेट एक विकेट, मतलब तीन मैच खेले हैं, छह विकेट निकाल चुके हैं। हर मैच में विकेट निकालते हैं मोस्टली, एक ही निकाले चाहे विकेट निकाल रहे हैं कंटिन्यू। तो आर साई किशोर एक ठीक ठाक चॉइस रहेगी। ये अभी इन, ये इनका है भाई, ठीक है, नूर अहमद का नहीं था, वो आर साई किशोर का था वेन्यू पे रिकॉर्ड। तो आर साई किशोर टोटली आपकी कॉल रहेगी। स्पिनर्स को थोड़ा बहुत मदद तो है भाई पिच से। संदीप वॉरियर यहाँ पे ओवर्स कम हुए, फर्स्ट मैच हालांकि तीन ओवर डाले, दो विकेट निकाले थे, लेकिन यहाँ पे ओवर कम हो गए, तो ओवर अगर कम होते हैं तो देखिए उतनी ज्यादा अच्छी पिक नहीं नहीं रहेगी। संदीप वॉरियर, आर साई किशोर, नूर अहमद, ये ना दोस्तों मिलके आठ ओवर डालने वाले, ठीक है। इन तीनों के बीच ओवर का डिवाइडेशन रहेगा, जिसमें से किसी का बहुत कम हो सकता है और घट सकता है, जैसे कि यहाँ पे इनके तीन ओवर कम हो गए। नूर अहमद और आर साई किशोर पूरा डाल के थे, वो पिच के हिसाब से रहेगा। स्पिनर्स को पिच से मदद रहेगी तो किशोर और नूर अहमद पूरे ओवर डालेंगे, बाकी पेसर गेंदबाज को मदद रहा तो फिर संदीप वॉरियर आपको दो तीन तीन ओवर्स के आसपास जरूर करते हुए दिखेंगे, ठीक है। ये इनका वेन्यू पर रिकॉर्ड देखो तो कोई ज्यादा खासा है नहीं, खास है नहीं, तीन मैच में मात्र एक विकेट निकाल पाए हैं। मैचेस में है Spencer Johnson, Abhishek Manohar, Umesh Yadav, Vijay Shankar, Matthew Wade, Nalkande है, सार्थ है और इसके अलावा केन विलियमसन है। इनमें से कोई खेलेगा इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम में दे देंगे। बात कर लेते हैं प्लेयर बैटल की, तो दिल्ली के बैट्समैन का प्लेयर बैटल देख लेते हैं, सामने वाले टीम यानी गुजरात टाइटंस के बॉलर के अगेंस्ट में किस तरह से खेले। पृथ्वी शॉ का देखते हैं तो चौदह गेंदों में बाईस रन बनाए हैं, राशिद खान के अगेंस्ट में एक बार अपना विकेट दिया, मतलब अच्छा खेले इनको। मोहित शर्मा के अगेंस्ट में आमना सामना हुआ नहीं है। उमेश यादव की बात करें तो देखिए उमेश यादव खेल नहीं रहे भाई साहब, ठीक है, लेकिन दो बार आउट कर चुके हैं पृथ्वी शॉ को, इक्कीस गेंदों में सत्ताईस रन देखे, तो पृथ्वी शॉ को ज्यादा कोई दिक्कत है नहीं। वैसे पृथ्वी शॉ एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकती है। नेक्स्ट है डेविड वॉर्नर, राशिद खान को अच्छा खेले हैं, छब्बीस गेंदों में तीस रन बनाए। मोहित शर्मा को अड़तालीस गेंदों में नब्बे रन बनाए भाई साहब, जबरदस्त पिटाई किया मोहित शर्मा का। उमेश यादव के अगेंस्ट में भी आंकड़े अच्छे हैं, लेकिन पांच बार अपना विकेट जरूर दिया, लेकिन उमेश यादव खेल नहीं रहे। हो सकता है इस वाले मैच में खिला लेगी आंकड़े देख के, ठीक है, जैसा कि राजस्थान ने संदीप शर्मा को खिलाया था, पांच विकेट निकाले, मुंबई को धराशायी कर दिया था, उसी तरह से उमेश यादव को भी ये खिला सकते हैं। लेकिन बाकी देखिए ये अगर नहीं खेलते हैं तो डेविड वार्नर किसी से ज्यादा परेशान हुए नहीं सामने वाली टीम के जो बॉलर्स हैं उनके अगेंस्ट में, तो डेविड वार्नर क्या है, कैप्टनसी की एक अच्छी पिक बन जाएंगे। नेक्स्ट है ऋषभ पंत, दो बार इनको राशिद खान ने आउट किया, लेकिन बयासी गेंदें खेली हैं भाई साहब। मोहित शर्मा इनको आउट नहीं कर पाए। उमेश यादव ने एक बार आउट किया, लेकिन ढाई सौ का स्ट्राइक रेट से रन बनाए ऋषभ पंत ने, तो ऋषभ पंत भी एक अच्छी पिक है। फर्स्ट बैटिंग करता है दिल्ली, तो मैं शायद वीसी बना सकता हूं, कैप्टन मैं डेविड वार्नर का बनाऊंगा। नेक्स्ट यहाँ पे वृद्धिमान शाह देख लेते हैं गुजरात टाइटंस के बैट्समैन का दिल्ली के बॉलर्स के अगेंस्ट में। वृद्धिमान शाह की बात करें, अठारह गेंदों मात्र पंद्रह रन खलील अहमद के अगेंस्ट में कर पाए, एक बार अपना विकेट भी दिया, मतलब फंसे हैं, रन नहीं बना पाए, बल्ला नहीं खोल पाए हैं खलील अहमद के सामने, क्योंकि खलील अहमद को स्टार्टिंग में मूवमेंट मिलता है। कुलदीप यादव के अगेंस्ट में चौदह गेंदों में पच्चीस रन बनाए, अच्छा खेले इनके अगेंस्ट में, तो एक बार अपना विकेट दिया। और अक्षर पटेल के अगेंस्ट में भी आंकड़े अच्छे हैं, मतलब स्पिनर्स को अच्छा खेले वृद्धिमान शाह, खलील अहमद से दिक्कत हुई है। शुभमन गिल का देखो अठारह में पंद्रह, खलील अहमद के अगेंस्ट में इनका भी स्ट्रगल देखने को मिला है। देखिए दोनों ने सेम यहाँ पे अठारह अठारह गेंदें खेली, पंद्रह पंद्रह रन बनाए, एक बार अपना विकेट दिया है। कुलदीप यादव के अगेंस्ट में चौदह गेंदों में पच्चीस रन है इनके। अक्षर पटेल का देखोगे तो चौदह गेंदों में, सॉरी ये गलत हो गया भाई, ठीक है, ये सेम ही चिपका दिए यहाँ पे, डिजाइनर से गलती है उसके लिए सॉरी भाई, मैं टेलीग्राम में आपको इनका प्लेयर बैटल दे दूंगा, ठीक।
तो अब दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे देखिए साई सुदर्शन, तेरह गेंदों में उन्नीस रन, खलील अहमद के अगेंस्ट में आठ में सात कुलदीप, तो इनका कोई ज्यादा खासा प्लेयर बैटल है नहीं, पहले नीचे बैटिंग करते थे भाई ये। डेविड मिलर का देखते हैं, सात गेंदों में बारह रन बनाए डेविड मिलर के, ना खलील अहमद के। कुलदीप यादव के अगेंस्ट में बाईस गेंदों में छब्बीस रन है और अक्षर पटेल के अगेंस्ट में एक ही बार आमना सामना हुआ, वहां पे इनका विकेट ले गए थे। तो प्लेयर बैटल में कुछ ज्यादा खास तो है नहीं, लेकिन उमेश यादव खेलते हैं तो उनका प्लेयर बैटल अच्छा है, वो आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए अच्छी पिक बन सकते हैं। पृथ्वी शॉ और इसके अलावा डेविड वार्नर के अगेंस्ट में उनके आंकड़े अच्छे हैं। ये चीज निकल के आई प्लेयर बैटल से मात्र एक चीज। तो अब दोस्तों हमने जो भी एनालिसिस किया, हमने हेड टू हेड देखा है, हमने वेन्यू देखा है, हमने pitch report देखा है, हमने वेन्यू स्टेट्स देखे और इसके अलावा pitch report देखा है, रिसेंट फॉर्म देखा है प्लेयर्स का, उसी के हिसाब से देख लेते हैं दोस्तों अपना स्मॉल लीग का टीम। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऋषभ पंत और वृद्धिमान शाह और अभिषेक पोरेल, तीन प्लेयर्स आपको खेलते हुए दिखेंगे। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें तो सबसे पहले वृद्धिमान शाह की बात करें तो वृद्धिमान शाह उतना अच्छा क्लिक नहीं कर पाए हैं दोस्तों अभी तक। और इसके अलावा स्टार्टिंग में खलील अहमद जहाँ पे बॉलिंग करने आए हैं तो उनके अगेंस्ट में भी ये फंसे हैं थोड़ा बहुत। तो वृद्धिमान शाह मैं अपनी टीम से शायद इस वाले मैच में ड्रॉप करने वाला हूँ। हर मैच में मैंने ट्राई किया और हर बार इन्होंने धोखा दिया। इस वाले मैच में रन कर सकते हैं, लेकिन आपको रखना है तो रखो, मैं इससे आगे एक भी मैच में वृद्धिमान शाह अपनी टीम में शायद नहीं रखने वाला हूँ। नीचे अभिषेक पोरल है, तो अभिषेक पोरल की बात करें तो उतने ज़्यादा ट्रस्टेबल नहीं, हालांकि तीन मैचेज में उन्होंने रन अच्छे बना के दिए हैं, लेकिन इनके कंपैरिजन में जो अच्छी चॉइसेज हैं, जो ट्रस्टेबल प्लेयर हैं, चाहे बॉलर्स, ऑलराउंडर्स या बैट्समैन कोई भी हो, उनके साथ जाओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अभिषेक पोरल एक हिटर बल्लेबाज अच्छे हैं, नो डाउट, जैसा भी लूज बॉल मिलता है तो हिटिंग अच्छी करते हैं, बाउंड्री पार भेजते हैं। अगर आपको ट्राई करना है तो वृद्धिमान शाह से तो अच्छी पिक अभिषेक पोरल, ठीक है। लेकिन मैं अपनी टीम में इन दोनों प्लेयर्स को ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि अभिषेक पोरल उतने ट्रस्टेबल नहीं है और वृद्धिमान शाह का फॉर्म है वो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं दिखा। हालांकि विकेट कीपिंग का बैकअप है, वहां से पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन हर मैच में इसी उम्मीद के साथ अपनी टीम में कवर कर रहे थे कि कुछ ना कुछ रन बना देंगे बीस पच्चीस और साथ में विक्की से भी पॉइंट दे के जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ दिखा नहीं है। हर बार धोखा मिला है मेरे को, मैं नहीं ट्राई कर रहा हूँ। ऋषभ पंत को मैं अपनी टीम में जरूर से कवर करने वाला हूँ, जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, कंटिन्यू रन बना के दे रहे हैं और विकेट कीपिंग में तो क्या ही बात है भाई, जबरदस्त विकेट कीपिंग करवाते हैं, विकेट कीपिंग के पीछे catches run, catches stumping run out के अच्छे पॉइंट देके जा रहे हैं। ऋषभ पंत मेरा डिफॉल्ट चॉइस रहेगा, फर्स्ट बैटिंग करता है अगर दिल्ली का टीम तो मैं ऋषभ पंत को शायद वीसी बना सकता हूँ भाई, ठीक है। चलते हैं बैटिंग में। तो बैटिंग में देखिए सबसे ऊपर है शुभमन गिल, रखना पड़ेगा अपनी टीम में, इंपॉर्टेंट पिक है और कंसिस्टेंट बल्लेबाज है, रन करने की एबिलिटी इनके पास है, हड़बड़ाहट में बिल्कुल नहीं खेलते हैं, टिक के बैटिंग करते हैं, तो एक कैप्टन और वीसी की भी बढ़िया चॉइस है शुभमन गिल, मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। नीचे आते हैं out of form David Warner, starting के तीन मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया, स्टार्टिंग लास्ट के तीन मैच में कोई अच्छा क्लिक नहीं कर पाए थे, लेकिन डेविड वार्नर एक इंपॉर्टेंट पिक है।
क्योंकि इनका head to head venue stats देखोगे, हेड टू हेड उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन वेन्यू स्टैट्स अच्छे हैं। और इसके अलावा दोस्तों सामने वाले टीम के जो भी बॉलर्स हैं उनके अगेंस्ट में मैचअप्स अच्छे हैं, यानी कि प्लेयर बैटल अच्छा है। और तीन मैच में फ्लॉप चले गए हैं, तो ऐसे प्लेयर हैं दोस्तों जो ज़्यादा मैचेस में आउट ऑफ फॉर्म रहते नहीं। जैसा जायसवाल का फॉर्म आया था, होप इस वाले मैच में डेविड वार्नर का वो फॉर्म देखने को मिलेगा। मैं रिस्क लेके इस वाले मैच में कैप्टन बनाने वाला हूं डेविड वार्नर को, ठीक है। आप चाहो तो देखिए आपके पास शुभमन गिल का अच्छा ऑप्शन है कैप्टन के लिए, अदर प्लेयर्स भी हैं जिनके साथ आप जा सकते हो। नीचे रहेंगे डेविड मिलर, एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस है, स्टार्टिंग के दो मैच में फ्लॉप रहे थे, फिर एक मैच में 44 रन बनाया, फिर लास्ट के दो मैचेस से फ्लॉप रहे। इस वाले मैच में देखने वाली बात रही किस तरह का परफॉर्मेंस दे पाते हैं, लेकिन सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है भाई। अगर मैं अपनी टीम में लेके गया ना और फिर से फ्लॉप हुए तो मैं वन साइडेड लॉस कर दूंगा, इसीलिए मैं अभी के लिए अपनी टीम में नहीं रख रहा हूँ। Prithvi Shaw also a aggressive type बल्लेबाज, जो कि मोस्टली हर बॉल पे हिटिंग करने को देखते हैं। पिछले वाले मैच में भी आपने देखा होगा कंटिन्यू इन्होंने चार बाउंड्री लगाई थी और पांचवी बॉल पे फिर से हिटिंग करने जा रहे थे और अपना विकेट फेंक के चले गए थे हैदराबाद के अगेंस्ट में। रन्स अच्छे बनाने थे, वैसे दो सौ छियासठ का टारगेट था, लेकिन हर चार बाउंड्रीज अगर आ गई थी तो एक बॉल देख के भी खेल सकते थे, लेकिन नहीं, जो भी अच्छा गेंद रहता है उसी को भी बाउंड्री पार पहुंचाना चाहते हैं और ये इसी गलत, ऐसी गलती करते हुए अपना विकेट फेंक के जाते हैं। तो पृथ्वी शॉ टोटली आपकी कॉल है, रखना या नहीं रखना है अपनी टीम, ठीक है, लेकिन मैं अभी के लिए नहीं रख रहा हूँ। मैं जा रहा हूँ साई सुदर्शन, साई सुदर्शन के साथ, जो कि मोस्टली हर मैच में थर्टीज प्लस का स्कोर करवा के दिए। दो मैच में फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और बाकी चार मैच जो हुए थे उसमें फोर थर्टी प्लस का स्कोर इन्होंने कंटिन्यू करवा के दिए। मतलब कंसिस्टेंसी लेवल देखो इस बंदे का, हर मैच में रन बना के जाना इंपॉर्टेंट रहेंगे। और अगर आपको कोई अदर प्लेयर्स पे सीवीसी बनाने का रिस्क लग रहा है तो आप वीसी साई सुदर्शन के बना सकते हो, थर्टी प्लस का स्कोर तो करवा के जाएंगे, मतलब पैंतालीस पचास पॉइंट इनके कंफर्म है। नीचे रहेंगे ट्रिस्टन स्टब्स, अगर आपको रखना है तो आप जरूर अपनी टीम में रख सकते हो। एक मैच में नहीं चले, बाकी हर मैच में इन्होंने, दो मैच में नहीं चले, बाकी हर मैच में इन्होंने रन्स बना के दिए। एक मैच में जहां पे बैटिंग का मौका नहीं मिला था इनको, वहां पे इन्होंने एक ओवर डाला, वहां पे दो विकेट निकाल के दी थी। ट्रिस्टन स्टब्स एक अच्छी पिक है, आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं अभी के लिए इनको ड्रॉप कर रहा हूं क्योंकि बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है। फ्रेसर मैकगर्क हैं, डेविड वार्नर को अगर मैं कैप्टन बना रहा हूं तो उनसे भी अच्छी उम्मीद करूंगा। फ्रेसर मैकगर्क से भी उम्मीद रहेगी, मेरी टीम का पार्ट रहेंगे। तो ऋषभ पंत भी शायद उनसे ऊपर बैटिंग करने आ सकते हैं, अभिषेक पोरेल भी कभी कभार अच्छा करके चले जाते, तो और पृथ्वी शॉ भी। तो ये प्लेयर्स अगर ठीक ठाक रन करके गए ना तो फिर ट्रिस्टन स्टब्स को शायद बैटिंग का बहुत कम मौका मिले, तो उस कंडीशन में रिस्क नहीं ले रहा हूं अपनी टीम में कवर करने का। आप चाहो तो अपनी टीम में ट्रिस्टन स्टब्स को ट्राई कर सकते हो, डेफिनेटली एक अच्छी पिक रहेगी। लेकिन मैं मैकगर्क के साथ जा रहा हूँ, वन डाउन बैटिंग रहेगा, जबरदस्त हिटिंग कर रहे हैं और बीबीएस, बीबीएल में भी इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस करवा के दिया था कंटिन्यू, यहाँ पर भी उम्मीद रहेगी कि स्टार्ट रखेंगे अपनी फॉर्म को। तो जय फ्रेसर मैकगर्क मैं अपनी टीम में यहाँ पे कवर करके चला हूँ। Shubman Gill, David Warner, Sai Sudharsan, Fraser McGurk, इन प्लेयर्स को मैं अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। पृथ्वी शॉ टोटली आपकी कॉल रहेगी, लेकिन डेविड मिलर एक बहुत बड़ी पिक बन सकती है। मिलर अगर आप छह मेंबर दस मेंबर की लीग खेल रहे हो तो उस टीम में आप ट्राई कर सकते हो, ठीक।
तो बैटिंग सेक्शन अपना क्लियर है। चलते हैं ऑलराउंडर में। अक्षर पटेल मैं अपनी टीम में यहाँ से ट्राई कर रहा हूँ, मात्र एक अच्छी पिक यही लग रही है। और इसके अलावा देखिए उमर जाई भी है भाई। उमर जाई बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने की एबिलिटी रखते हैं, मतलब दो या तीन ओवर डाल के दो ओवर्स के आसपास मान के चलो कि बॉलिंग रहेगा, वहां पे एक आधा विकेट मिल जाता है। स्टार्टिंग में पृथ्वी शॉ जैसे जो बल्लेबाज हैं वो हिटिंग करने को देखेंगे तो उनका विकेट मिल सकता है, वो लो प्रवाही ज्यादा भरते हैं और ये स्टार्टिंग में ओवर डालते हैं। और बैटिंग में देखिए, बैटिंग तो इनका कंफर्म मिडल ओवर में बैटिंग बैकअप भी रहता है, पंद्रह बीस रन वहां से बना दें तो मतलब ड्यू लोड से खेले तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो उमर जाई तो मैंने अपनी टीम में रख लिया है। अक्षर पटेल भी मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ क्योंकि गुजरात टाइटंस के जो बल्लेबाज हैं वो उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ ये पूरे चार ओवर डालेंगे तो एक आधा विकेट तो जरूर निकाल के देंगे, ठीक है। तो अक्षर पटेल इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नीचे रहते हैं अब राहुल तेवटिया, जिनको बैटिंग का मौका मोस्टली मिल ही जाता है। रीजन क्या है, क्योंकि टॉप ऑर्डर अच्छा क्लिक नहीं कर पा रहे गुजरात टाइटंस का, तो बैटिंग का मौका इनको लगभग मान के चलो तेरहवें या तेरह और पंद्रह ओवर के बीच में लगभग मिल ही जाता है। लेकिन किस तरह से उस मौके का फायदा उठा पाते हैं वो देखने वाली बात रहेगी। पच्चीस तीस रन की आप उम्मीद कर सकते हो, ज्यादा बड़ी वो इनिंग की मैं उम्मीद इनसे नहीं कर रहा, इसीलिए मैं अपनी टीम में नहीं कवर कर रहा हूँ। नीचे रहेंगे शाहरुख खान जो ऐसे सब्सटीट्यूट खेलते हैं तो उनका कोई भरोसा है नहीं। ललित यादव का बैटिंग ऑर्डर नीचे है और वैसे भी बॉलिंग भी ज़्यादा नहीं मिला, तो शॉर्ट ही नहीं है बैटिंग और बॉलिंग का दोनों ही चीज़ों में, तो मैं अपनी टीम में नहीं रख रहा हूँ, रीजन मैंने बता दिया। तो ऑलराउंड सेक्शन से अक्षर पटेल और उमरजाई दो प्लेयर्स मैंने रखे हैं, तो अपना क्लियर ऑलराउंड सेक्शन चलते हैं बॉलिंग। तो बॉलिंग में सबसे पहले कुलदीप यादव, एक विकेट टेकिंग गेंदबाज, पूरे चार ओवर रहेंगे, किसी भी सिचुएशन में विकेट निकालने की एबिलिटी इनके पास है। पिछले वाले मैच में भी आपने देखा होगा भाई साहब, चार विकेट निकाले थे सनराइजर्स हैदराबाद की उस बैटिंग लाइनअप के, ठीक है, जो कि विकेट उनका पड़ नहीं रहा था। देखिए 125 रन बनाए थे उन्होंने छह ओवर्स में, लेकिन फिर आए थे कुलदीप यादव, चार विकेट निकाले। इंपॉर्टेंट है विकेट टेकिंग गेंदबाज रखना पड़ेगा अपनी टीम, और चाहो तो वीसी भी बना सकते हो आप, इस पिच से भी मदद है स्पिनर्स को वैसे। नेक्स्ट रहेंगे राशिद खान, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने के पूरे चांसेस, सीबीसी की एक अच्छी पिक रहेंगे, आप ट्राई कर सकते हो। बैटिंग में भी हाथ आजमाते, दो मैच में मौका मिला, एक में चौबीस बनाए थे राजस्थान के अगेंस्ट, फिर इन्होंने इकतीस बनाए पिछले वाले मैच में, और एक दो विकेट भी कंफर्म निकाल ही लेते हैं। तो वीसी की बढ़िया चॉइस है कुलदीप यादव और राशिद खान दोनों। मोहित शर्मा, जिनको मैं अपनी टीम में शायद नहीं कवर करूंगा, रीजन क्या है? रीजन यही है कि टॉप ऑर्डर दिल्ली का अच्छा कर रहा है। डेविड वार्नर को मैं कैप्टन बना रहा हूं, बाकी नीचे फिर ऊपर पृथ्वी शॉ बचते हैं, उनसे मैं उम्मीद कर रहा हूं कि उनका विकेट लेके जाएंगे भैया उमर जाई, जिनको मैंने अपनी टीम में उमर जाई को कवर किया हुआ है। फिर नीचे चल के फ्रेसर मैकगर्क हैं, फिर ऋषभ पंत है, अभिषेक पोरेल है, तो वो अगर ठीक ठाक खेले तो फिर मोहित शर्मा को बोले विकेट मिलने के चांसेस बहुत कम रहेंगे। हालांकि वेन्यू पे इनके रिकॉर्ड अच्छे हैं, आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं इस प्ले मोहित शर्मा को ड्रॉप करके अपनी टीम में खलील अहमद ट्राई कर रहा हूँ। रीजन यही है कि सामने वाली टीम के जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन उनके अगेंस्ट में मैचअप्स अच्छे हैं, एक तो खास करके वृद्धिमान शाह का विकेट लेके जा सकते हैं ये, या फिर दोस्तों अदर प्लेयर्स के अगेंस्ट में भी इनका रिकॉर्ड अच्छा है, क्योंकि स्टार्टिंग में इनको मूवमेंट मिलता है और वैसे भी डेथ में एक ओवर रहेगा, तो मैं इनसे ज़्यादा उम्मीद कर रहा हूँ। अगर जीटी फर्स्ट बॉलिंग करता है ना तो फिर आप खलील अहमद को ड्रॉप करके मोहित शर्मा अपनी टीम में रख सकते हो, क्योंकि मोहित शर्मा फिर गुजरात टाइटन टीम की तरफ से डेथ में बॉलिंग करवाएंगे और फिर डेथ में विकेट मिलता है भाई साहब। जो अच्छे गेंदबाज नहीं रहते उनको भी मिलता है। मोहित शर्मा तो फिर भी ठिकाने पे गेंद को सही से डालते हैं और विकेटें बहुत निकालते हैं। तो फर्स्ट बॉलिंग में रखेंगे गुजरात टाइटन टीम की तरफ से मोहित शर्मा, फर्स्ट बैट बॉलिंग करता है गुजरात टाइटन। उस कंडीशन में अगर दिल्ली ने किया तो खलील अहमद मेरा मेरी टीम में रहेगा, ठीक है। तो अभी के लिए मैंने खलील को रखा है। नीचे मैं अन्य नोरकिया ट्राई कर रहा हूँ, एक विकेट टेकिंग गेंदबाज है, इन पे ज़्यादा मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, भले इनके आंकड़े उतने ज़्यादा अच्छे नहीं ना, पिछले मैच में बहुत ज़्यादा मार पड़ी थी, एक पहले मैच था वहाँ पर भी अच्छी पिटाई हुई थी, लेकिन इस वाले मैच में उम्मीद कर रहा हूँ कम से कम दो विकेट की अन्य नोरकिया मेरी टीम का पार्ट रहेंगे। अब यहाँ पे जो प्लेयर्स बच जाता है ना, दिल्ली फर्स्ट बॉलिंग करता है तो मुकेश कुमार मैं अपनी टीम में जरूर से कवर करने वाला हूँ। एक तो देखिए इनका जो कोइंसिडेंस जिसको बोलते हैं ना, पहले मैच में एक विकेट निकाला था, फिर तीन निकाले, थर्ड नंबर मैच में एक विकेट निकाला, फिर फोर्थ में तीन निकाले। अब पिछले वाला मैच जो था फाइव नंबर मैच, वहां पे इन्होंने विकेट, एक विकेट निकाला तो, तो अब इनकी बारी है तीन विकेट निकालने की, ठीक है। तो मैं अपनी टीम में फर्स्ट बॉलिंग करता है दिल्ली का टीम, तो मुकेश कुमार डेफिनेटली रखने वाला हूं, भले ही मेरे को यहाँ पे चाहे उमरजाई को ड्रॉप करना पड़े या फिर अक्षर पटेल को ड्रॉप करना पड़े, खास करके उमरजाई को मैं ड्रॉप करूंगा और अपनी टीम में फिर मुकेश कुमार को रखने वाला हूँ। नूर अहमद भी एक ठीक ठाक चॉइस रही, पिछले मैच में दो विकेट निकाल के गए थे और स्पिनर्स को ठीक ठाक मदद है पिच से भी, तो आप ट्राई कर सकते हो वैसे नूर अहमद को भी। नीचे संदीप वॉरियर के ओवर कम हुए तो, तो श्योरिटी नहीं है कितने ओवर डालेंगे कितने नहीं डालेंगे, उस कंडीशन में नहीं रख रहा हूँ। आर साई किशोर ने पिछले वाले मैच में चार विकेट निकाले थे भाई साहब, तो आपको ट्राई करना है तो जरूर आप आर साई किशोर को ट्राई कर सकते हो। विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, डोमेस्टिक लेवल पे बहुत ही भयंकर परफॉर्मेंस रहता है इनका हमेशा, क्योंकि ये विकेट टेकर हैं, सही ठिकाने पे गेंद को डालते हैं, ठीक है। अभी के लिए सीवीसी की चॉइसेस देख लेते हैं। तो कैप्टन वीसी की चॉइसेस के लिए क्या है ना, डेविड वार्नर तो मेरे कैप्टन है, वीसी मैं बनाऊंगा भैया शुभमन गिल को। आप चाहो तो ऋषभ पंत के साथ भी वीसी बना सकते हो, क्योंकि विकेट कीपिंग से भी ठीक ठाक पॉइंट दे के जाएंगे, तो उस कंडीशन में आप वीसी ऋषभ पंत को रख सकते हो। लेकिन ऋषभ पंत फर्स्ट बैटिंग करेगा ना दिल्ली का टीम, तभी अपनी टीम में वीसी बनाएगा। सेकंड इनिंग में हो सकता है बैटिंग का बहुत कम मौका मिले, ठीक है। तो ऋषभ पंत मैंने अभी के लिए वीसी बना लिया। मैं उम्मीद कर रहा हूँ फर्स्ट बॉलिंग करता है अगर दिल्ली, सॉरी बैटिंग करता है तो ऋषभ पंत को बैटिंग का ठीक मौका मिलेगा, फिर सेकंड इनिंग में ग्लव से भी ठीक ठाक पॉइंट देके जाएंगे, तो ऋषभ पंत मैंने वीसी बना लिया। कैप्टन मेरे डेविड वार्नर है, शुभमन गिल एक अच्छी पिक है, लेकिन सामने वाले टीम गुजरात टाइटंस का जो टीम है ना वो शायद उतना अच्छा क्लिक नहीं कर पा रहा है, तो शुभमन गिल को मैं अपने टीम में एज ए सीवीसी नहीं ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन रन्स बनाने की एबिलिटी है, रन्स हमेशा पिछले मैच में फ्लॉप रहे थे, इस मैच में थोड़ा सा और संभल कर खेलेंगे तो आप चाहो तो वीसी बना सकते हो। अदरवाइज आपके पास साई सुदर्शन का भी वीसी का अच्छा ऑप्शन है। जनता फ्रेशर मैकग्रू को भी ट्राई कर रहा है भाई साहब, सोलह परसेंट बीस परसेंट कैप्टन बना रहा है, लेकिन मैं उतना ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करता इतने नए बल्लेबाज पे, हालांकि बीबीएल में भी भयंकर परफॉर्मेंस करवा के दिया था भाई साहब, लेकिन उनसे अच्छे बल्लेबाज हैं जो ट्रस्टेबल हैं। बोर्नर है, क्या मुकाबला भैया, बोर्नर बोर्नर है, शुभमन गिल भी हैं, ऋषभ पंत भी हैं, इनको आप सीवीसी बनाओ या फिर चलो बॉलिंग में, बॉलिंग में आके आपके पास राशिद खान और कुलदीप यादव का अच्छा ऑप्शन है सीवीसी के लिए, इनको भी आप अपनी टीम में सीवीसी बना सकते हो। तो अभी के लिए जो टीम अपना ये है, फाइनल टीम दोस्तों मिलेगा टेलीग्राम में। अभी के लिए मैंने प्लेयर्स पेंडिंग रखे हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो देखिए डेविड मिलर मेरे को लगता है इस वाले मैच में कुछ बड़ा कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे मुकेश कुमार है, हो सकता है दो तीन विकेट उनके आए इस वाले मैच में। तो इन दो प्लेयर्स पे अभी के लिए मैंने पेंडिंग छोड़ा है। इन प्लेयर्स को मैं टॉस के बाद उन प्लेयर्स को अपनी टीम में कवर करने वाला हूँ। कौन सा टीम पहले बैटिंग करेगा, कौन सा फील्डिंग करेगा, उस हिसाब से। तो अभी के लिए अपना डेमो टीम मान के चलो, फाइनल टीम हम आपको टेलीग्राम में दे देंगे। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई। और इसके अलावा भाइयों सबसे पहला जो पिन कमेंट है ना, सबसे ऊपर वाला जो कमेंट रहता है, वहां पर पिन किया हुआ एक पिन कमेंट मिलेगा, वहां पर भी मैंने लिंक दे दिया है टेलीग्राम का, वहां से जाके ज्वाइन हो जाइए हमारे साथ, बिल्कुल फ्री रहेगा। Final pitch report, small league grand league के कॉम्बिनेशन, सब कुछ आपको वहां पे मिलेगा। और इसके अलावा नेक्स्ट मैच की प्रेडिक्शन के साथ मिलेंगे वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को इसको शेयर कर दो, लाइक कर दो, कमेंट कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट गाइस।